Education coaching competition classes group Ajmer में आपका स्वागत है और मैं shailendra rawat sir आज आपके सामने जो टॉपिक लेकर आ गया हूँ, टॉपिक है वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट 2019। जी हाँ दोस्तों, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी द्वारा स्वस्थ ग्रह स्वस्थ लोग health plant and health people नामक विषय पर वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट का छठा संस्करण जारी कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस रिपोर्ट का उद्देश्य क्या रहा है, तो यहाँ अपन पढ़ने जा रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर लिखा गया है कि 2015 में विश्व भर के नेताओं ने पेरिस जलवायु समझौते के तहत वैश्विक तापमान में वृद्धि को एक पॉइंट पाँच डिग्री एक पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखने तथा उत्सर्जन में कटौती के लिए समुचित कदम उठाने हेतु अपनी प्रतिबद्धता जताई थी। वर्तमान में प्रदूषण, नवीनीकरण और यंत्रीकृत खाद्य श्रृंखला मैकेनिज्म फूड चेन को का लोगों के स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव का कारण व्यवहारिक ज्ञान या समझ की कमी कमी सामने आ रही है। ऐसे में यह रिपोर्ट आंशिक रूप से मनुष्यों पर पर्यावरण समस्याओं के प्रभाव को लेकर विश्व भर के लोगों का ध्यान आकर्षित कर जलवायु तथा पर्यावरण के बीच इस अंतर को समझाने का प्रयास करती हैं। अब अपन बात करते हैं कि जो वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट थी 2000 जो अभी हाल ही में जारी की गई थी 19 में, और इसका रिपोर्ट का प्रमुख बिंदु कौन से थे। सबसे पहला जो बिंदु इसमें रखा गया था वो था समय से पहले मौत। जी हाँ दोस्तों, दुनिया भर में समय से पहले होने वाली सभी मौतों और बीमारियों की एक चौथाई संख्या का कारण मानव जनित प्रदूषण और पर्यावरणीय क्षति है। दूसरे अगर अपन बात करें, रिपोर्ट में घातक स्मॉग के साथ साथ विभिन्न उत्सर्जनों, रासायनिक युद्ध, दूषित पेयजल तथा अधिकांश लोगों की आजीविका के लिए महत्वपूर्ण पारिस्थितिकी तंत्र की क्षति पर विशेष ध्यान दिया गया है। ये पारिस्थितिकी एक विश्व व्यापारी महामारी के आगमन का संकेत दे रही है जो वैश्विक अर्थव्यवस्था को प्रभावित करती है। अगला जो दूसरा इसमें मेन पॉइंट रखा गया था वो रखा गया था असमानता। वैश्विक पर्यावरण आउटलुक में अमीर और गरीब देशों के बीच व्यापक अंतर को दर्शाया गया है। वैश्विक स्तर पर शीर्ष दस प्रतिशत धनी लोगों की आबादी 45% ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल इस रिपोर्ट में बिल्कुल साफ जाहिर किया गया है कि जो भी <coughs> लोग पैसे वाले होते हैं या बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं उनमें से 45% ग्रीन हाउस का उत्सर्जन उन्हीं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं जबकि नीचे की 50% आबादी केवल 13% ग्रीन हाउस उत्सर्जन के लिए जिम्मेदार मानी जाती है। तो यहाँ पर हमें जो कंट्रोल इसको करना होगा, धनी लोगों की तरफ से हमें कदम उठाने पड़ेंगे। अगर मतलब इसको ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है, अगर 1.5 डिग्री सेल्सियस तक हमें टेम्परेचर को सीमित लाना है तो बड़े लोगों पर थोड़ा कदम उठाना पड़ेगा। तीसरे अगर अपन इस बात करते हैं कि इस रिपोर्ट के मुताबिक प्रदूषण के नकारात्मक प्रभाव को गरीबी नागरिक द्वारा सबसे अधिक मात्रा में वहन किया जाता है। विकसित देशों में बड़े पैमाने पर अति उपभोग, प्रदूषण और भोजन की बर्बादी भूख, गरीबी और बीमारियों का कारण बनती जाती है।
इस इस बिंदु का जो तीसरा पॉइंट रखा गया है वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट में आपके सामने पढ़कर बता रहा हूँ। इसका जो तीसरा पॉइंट रखा गया है वो स्वास्थ्य के ऊपर रखा गया है। वैश्विक रोग और मृत्यु दर का लगभग 25 प्रतिशत कारण खराब पर्यावरणीय स्थिति को माना गया है। केवल 2015 में लगभग 9 मिलियन मौतें खराब पर्यावरण स्थिति के कारण ही संभव हो हुई थी। हर साल लगभग 1.4 मिलियन लोग स्वस्थ पेयजल की आपूर्ति न होने के कारण और दूषित पेयजल के कारण जल जनित रोग के शिकार हो जाते हैं और उनकी भी मृत्यु हो जाती है। तो अगर इस बार अपन बात करते हैं कि अगर इस तरह से एक नई रिपोर्ट जारी की जिसमें उनकी मृत्यु हो जाती है, इसके उदाहरण बताइए। जैसे उदाहरण के लिए डायरिया तथा जल में गुलित परजीवी रोगजनक स्वच्छता की खराब स्थिति से जुड़े होते हैं। केवल वायु प्रदूषण से प्रत्येक वर्ष 6.7 मिलियन 6 से 7 मिलियन मौतें हो जाती है। समुद्र में घुले रसायन जिनका प्रभाव पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ता जा रहा है, स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव के कारण बनते जा रहे हैं। मेगा फार्मिंग तथा वनों की कटाई के कारण पृथ्वी के विभिन्न भागों में मृदा क्षरण होता है, जिससे लगभग 3.2 मिलियन लोगों का निवास स्थल प्रभावित हो रहा है। रिपोर्ट के अनुसार खाद्य उत्पादन में एंटीबायोटिक दवाओं के अनियंत्रित उपयोग के परिणाम स्वरूप दवा प्रतिरोधी या सुपर बग्स प्रभावी होगा, जो मध्य शताब्दी तक दुनिया भर में असामयिक मृत्यु के कारण पहले नंबर पर होगा। ठीक है, अब बात की गई कि इस वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट की जो उपाय रखे गए थे वो उपाय कौन-कौन से रखे गए थे। यहाँ पर मैं उपाय के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। अर्थव्यवस्था और मानव व्यवहार के बीच में उन्होंने उपाय दिए। अर्थव्यवस्था में क्या उपाय दिए? वर्तमान पर्यावरणीय स्थिति को नियंत्रित करने के करने तथा इससे बदलाव के लिए अभूतपूर्व पैमाने पर तत्काल कार्रवाई की जाने की मांग की गई है, यानी बहुत ही आवश्यकता पड़ेगी। वैश्विक अर्थव्यवस्था को अधिक टिकाऊ उत्पादन और अग्रणी पंक्ति में बनाए रखने की तत्काल आवश्यकता होती है। इसके बिना जीडीपी वृद्धि अर्थहीन हो सकती है। दूसरा, मानव व्यवहार। दुनिया भर में संसाधनों का दोहन किया जा रहा है, अपशिष्ट की मात्रा में अनियंत्रित वृद्धि हो रही है। 2025 तक दुनिया को 10 बिलियन 2050 तक दुनिया को 10 बिलियन लोगों के भोजन का प्रबंध करने की आवश्यकता होगी, किंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि उत्पादन को दोगुना करना होगा, बल्कि हमने हमें अपने व्यवहार में परिवर्तन लाने की जरूरत पड़ेगी। वर्तमान में दुनिया भर में उत्पादित सभी खाद्य पदार्थों का एक तिहाई भाग हम फेंक दिया जाता है। बहुत बड़ी रिपोर्ट में बताया कि अगर आप जितना उत्पादन कर रहे हो उसका एक तिहाई तो भाग सिर्फ आप वेस्टेज करने में भी फेंक रहे हो, ठीक है, तो एक तिहाई भाग तो फेंक दिया जाता है। मानव व्यवहार में परिवर्तन के माध्यम से हम इस बर्बादी को रोक सकते हैं। इसे खाद्य अपशिष्ट से उत्पन्न वैश्विक ग्रीन हाउस गैस के 9% उत्सर्जन को कम करने में सहायक होगा। अल्प मांस प्रचुरता वाले आहारों को अपनाना पड़ेगा। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करना है, कीटनाशकों के प्रयोग में कमी लाना है, तो इस दिशा में हमें महत्वपूर्ण उपाय सोचने होंगे, महत्वपूर्ण कदम उठाने होंगे। अगर दोस्तों अगर आप भी आईएएस की तैयारी कर रहे हो, इसके अलावा RAS की तैयारी करो, रेलवे जेई एसएससी की तैयारी करो, तो हमारे चैनल को अभी तक भी लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया, तो आपसे मेरा रिक्वेस्ट यही बनता है कि हमारे चैनल को सबसे पहले लाइक कर लीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर दबा देना। इससे क्या होगा, हम जो भी वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। तो हमने जब आज पहला टॉपिक पढ़ा है, दूसरा ये लेख है आईएएस पेपर में आने वाला, बहुत इंपॉर्टेंट है, वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट में आपको पढ़ के पूरी बता दी। अब अपन बात कर रहे हैं अगला जो टॉपिक आ रहा है वो हमारा चुनौतियाँ। अब इसके सामने क्या-क्या चुनौतियाँ हमारे आ जाएगी। पर्यावरण क्षति के संदर्भ में देशों के मध्य जिम्मेदारी एक सबसे बड़ी चुनौती रहेगी। अमेरिका की अगुवाई में विकसित देशों का वैश्विक पर्यावरण आउटलुक रिपोर्ट में प्रति गैर जिम्मेदाराना व्यवहार पर्यावरण के प्रति चिंता को बढ़ाता है। ये उन देशों के लिए एक प्रक्रियात्मक लेकिन महत्वपूर्ण बाधा है जो कचरे, अति उपयोग और प्रदूषण में आवश्यक कटौती करने में सहमत हुए हैं। तो दोस्तों अब अगला जो पॉइंट आपके सामने में जो लेकर आ गया हूँ वो है जिनेवा कन्वेंशन। जी हाँ दोस्तों, हम जिस टॉपिक की बात करने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम है जिनेवा कन्वेंशन। जी हाँ दोस्तों, अगला जो टॉपिक अपन पढ़ने जा रहे हैं वो जिनेवा कन्वेंशन है और ये क्यों अभी हाल ही में चर्चित रहा था। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पुलवामा हमले के उपरांत भारत और पाकिस्तान के बालाकोटों बालाकोट में जैश ए मोहम्मद के कैंप के खिलाफ कार्रवाई की गई थी और उस वक्त बड़े सैन्य तनाव के दौरान एक दुर्घटना दुर्, एक, हुई। ये एक दुर्घटना भारत के पायलट विग कमांडर विग कमांडर को पाकिस्तान द्वारा हिरासत में ले लिया गया था और भारत ने इस मामले में अभिनंदन की सुरक्षित रिहाई के लिए कूटनीतिक दबाव के साथ साथ विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का सहारा लेते हुए जिनेवा कन्वेंशन उन्नीस सौ उनचास का हवाला दिया और अभिनंदन के मामले में जिनेवा कन्वेंशन की तीसरी संधि महत्वपूर्ण साबित हुई है। जी दोस्तों, मैं आपको इसी संधि के बारे में यहाँ चर्चा कराने आया हूँ। दोस्तों क्या होता है जिनेवा कन्वेंशन, यहाँ हम टॉपिकली डिटेल्स ले पढ़ से पढ़ के बता देते क्या। देखिए अठारह से उन्नीस सौ उनचास के बीच जिनेवा में संपन्न जिनेवा कन्वेंशन कई अंतर्राष्ट्रीय संधियों की एक ऐसी श्रृंखला है जो युद्ध बंदियों और नागरिकों के अधिकारों को बरकरार रखने हेतु युद्ध में शामिल पक्षों के लिए बाध्यकारी होती है। जिनेवा कन्वेंशन में चार संधियां और तीन अतिरिक्त प्रोटोकॉल को शामिल किया गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट इसमें ये बात रखी गई है कि इसके अंदर चार संधियां और तीन प्रोटोकॉलों मसौदों को शामिल किया गया है, जिनका मकसद युद्ध के वक्त मानवीय मूल्यों को बनाए रखना है और उनके लिए कानून लागू करना। उन्नीस सौ उनचास के समझौते में शामिल दो अतिरिक्त प्रोटोकॉल 1977 में अनुमोदित किए गए थे। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है ये। दुनिया के सभी देश जिनेवा कन्वेंशन में हस्ताक्षर करते हैं। यानी मैं आपको ये बता दूं कि ये जो जिनेवा कन्वेंशन रिपोर्ट है इसमें दुनिया के सभी जितने भी देश हैं उन सबने साइन कर रखे हैं। तो ये एक बहुत ही अहम महत्वपूर्ण ये रिपोर्ट हो सकती है, संधि हो सकती है, जिसके तहत अगर कोई भी देश दूसरे देश के प्रति अगर कोई हमला हो सकता है तो इसको कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है, तो दुनिया के सभी देश जिनेवा कन्वेंशन में हस्ताक्षर करता है। हालिया घटना चक्र के अनुसार जिनेवा कन्वेंशन के दायरे में आया है, क्योंकि जिनेवा कन्वेंशन के प्रावधान शांतिकाल, घोषित युद्ध <coughs> और यहाँ तक कि उन सशस्त्र संघर्षों की स्थिति को लागू करना होता है जिन्हें एक या अधिक पक्षों द्वारा युद्ध के रूप में मान्यता नहीं दी जा सकती है। जिनेवा कन्वेंशन के तहत तीन प्रकार की संधियां की गई है। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर ये बताना चाहूँ कि जिनेवा जो कन्वेंशन है उसके तहत तीन प्रकार की संधियां की गई है। वो संधियां कौन कौन सी है? सबसे पहली जो प्रथम संधि हुई थी वो जमीनी युद्ध में सैनिकों के मामले की रक्षा से रिलेटेड है। अगर अपन बात करते हैं दूसरी संधि की, तो दूसरी संधि समुद्र में होने वाले युद्ध में शामिल सैनिकों की रक्षा करने से संबंधित है। तीसरी संधि की अगर बात करते हैं युद्ध बंदियों से संबंधित है। और चौथी संधि की बात करें तो युद्ध के समय आम नागरिकों की किस प्रकार सुरक्षा की जाए इससे संबंधित है। तो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि हमारे जो विग कमांडर है अभिनंदन अभिनंदन, उनको जब पकड़ लिया गया था तो उनको भारत ने किस प्रकार सुरक्षित भारत के अंदर बुलाया, उसके बारे में बात करें तो तीसरी संधि है युद्ध बंदियों हेतु प्रावधान। किसी भी देश के सैनिक को पकड़े जाने पर पर सुनिए, किसी भी देश के सैनिक के पकड़े जाते हैं उस पर संधि लागू हो जाती है। इसके तहत कोई भी देश युद्धबंदी को ना तो अपमानित कर सकता है और ना ही डरा धमका सकता है। ठीक है, कोई भी देश युद्धबंदी से उसकी जाति, धर्म या रंग रूप के बारे में नहीं पूछ सकता है और अगर ऐसी कोशिश की जाती है तो युद्धबंदी को अपना नाम, सर्विस नंबर और रैंक के अलावा कुछ भी अन्य जानकारी उन्हें नहीं देनी पड़ती है। तो इस संधि का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट यही था। ठीक है, अब बात करते हैं जिनेवा की तीसरी संधि की धारा चार में युद्धबंदियों की परिभाषा और उनके अधिकारों का उल्लेख किया गया है। इसमें विस्तार से ये बताया गया है कि युद्धबंदियों को किस तरह उनकी बुनियादी सुविधा मिलनी चाहिए। इससे ये भी व्यवस्था की गई है कि पकड़े गए सैनिक के पद और पदनाम का पूरा सम्मान किया जाना चाहिए। इसके तहत युद्धबंदी को इस बात के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है कि वे अपने देश की गुप्त सूचनाएं उसे जाहिर करें। इस संधि की धारा तेरह में युद्धबंदी के साथ मानवीय व्यवहार की बात की गई है। इसके अनुसार उसे किसी भी प्रकार से प्रताड़ित या उसका शोषण नहीं किया जाएगा और इससे युद्धबंदी का स्टेटस बाधक नहीं होगा और वह स्टेटस का मतलब उसकी पहचान से है। यहाँ स्टेटस का मतलब उसकी पहचान से। हिरासत में लेने वाला देश युद्धबंदी के खिलाफ संभावित युद्ध अपराध का मुकदमा चला सकता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों के तहत आने वाले हिंसक कार्रवाई के लिए नहीं। <coughs> इसके अलावा युद्धबंदियों के साथ किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाएगा। कन्वेंशन के अनुच्छेद तीन के अनुसार युद्धबंदियों का सही तरीके से इलाज किया जाएगा। तो ये भी इस संधि में बहुत अच्छी तरह से लिखा गया है। आगे ये लिखा गया है कि हिरासत में लेने वाले देश युद्धबंदी के खिलाफ संभावित युद्ध अपराध या का मुकदमा चला सकता है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानूनों के तहत आने वाले हिंसक कार्रवाई के लिए नहीं। इसके अलावा युद्धबंदियों के साथ किसी भी तरह का वो भेदभाव नहीं करेगा। कन्वेंशन के अनुच्छेद तीन के अनुसार युद्धबंदियों का सही तरीके से इलाज किया जाएगा।
जिनेवा कन्वेंशन की संधि के तहत युद्धबंदी को उचित भोजन दिया जाना चाहिए और हर तरह की उसकी देखभाल करनी चाहिए, तो यह भी इसमें लिखा गया। महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि इस संधि के अधिकांश प्रावधानों के कस्टमरी इंटरनेशनल लॉ बना दिया गया है, अर्थात कोई भी देश इस संधि का हिस्सा है अथवा नहीं है, लेकिन वे इसके प्रावधान को मानना ही पड़ेगा। और इस प्रकार जिनेवा संधि के प्रावधान विश्व के सभी देशों के लिए लागू हो जाते हैं। गौरतलब है कि संधि 1971 युद्ध के बाद ये संधि क्यों आई थी? 1971 युद्ध के बाद भारत के पास अस्सी हजार पाकिस्तानी सैनिक थे, जिन्हें ढाका की आज़ादी के बाद भारतीय सेना को सौंपा गया था, लेकिन भारत शिमला समझौता उन्नीस सौ बहत्तर के तहत उन्हें छोड़ने को तैयार हो गया था। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए घटनाचक्र हाल ही में चर्चित में रहा था। अब इसका निष्कर्ष क्या निकल सकता है? जिनेवा कन्वेंशन का उद्देश्य सुरक्षा बलों को युद्ध के दुष्प्रभावों से बचाना था। युद्ध के दौरान किसी भी सैनिक के घायल या आत्मसमर्पण करने की स्थिति में इस संधि के तहत शत्रु सैनिकों का ये दायित्व होता है कि वे उस घायल जवान के अधिकारों की पूरी तरह से रक्षा करें। इसके तहत घायल को न सिर्फ चिकित्सीय <coughs> सुविधा उपलब्ध कराई जाए, बल्कि उसे मानवाधिकारों का भी ख्याल रखा जाना चाहिए। हालांकि जिनेवा संधि में ये प्रावधान है कि कोई भी देश घोषित युद्ध में उलझे हो तो युद्ध समाप्ति के बाद या किसी भी समझौते के बाद सभी युद्धबंदियों को रिहा कर देना चाहिए। तो दोस्तों कैसा लगा हमारा लाइक चैनल कीजिए आप हमारे दोस्तों कैसा लगा हमारा ये टॉपिक, आप जल्दी से हमारे टॉपिक को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट यही कर रहा हूँ कि हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, शेयर कर ले, और अगर हमारा चैनल आपको अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दे। अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर देना।